Good evening M O M third sem students. तो देखिए, आपको एग्जाम में आपको हो सकता है PAGEMAKER के फाइल मेनू का एक्सप्लेन करिए, एडिट मेनू का एक्सप्लेन करिए, लेआउट मेनू का एक्सप्लेन करिए, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। तो उसी कड़ी में हम लोग देखने वाले हैं WINDOW MENU। तो WINDOW MENU में क्या होता है, आपको जितने भी विंडोज़ दिख रहे हैं, जैसे for example colour palette, control palette, आपको ये टूल बॉक्स पैलेट है, और ये जो आपको पेस्ट बोर्ड एरिया है या तो ये डॉक्यूमेंट एरिया है, तो ये सारे जो विंडोज़ हैं उन स-, है ना, और भी मास्टर पेज विंडो होता है, पैलेट होता है, तो सारे जो विंडोज़ हैं उनको आप शो कर सकते हो, हाइड कर सकते हो, उनको अरेंज करने के ही ऑप्शंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए, आप थोड़ा बारीकी से देखिएगा, अगर मैं अगर ये ऑप्शन को क्लिक करता हूँ, टाइल करूँ, तो मुझे हर विंडो जो है बिल्कुल आपको ये पेस्ट बोर्ड एरिया है ना, ये देखिए ये आपका पेस्ट बोर्ड एरिया कहलाता है, ये टूल बॉक्स है वो बिल्कुल टाइल्स की तरह अलग-अलग दिख रहा है। मैक्सिमाइज करूं फिर से ये नॉर्मल व्यू मोड में आ जाता है। फिर मैं यदि कास्केट करूं तो फिर से आप देख पा रहे हैं एक के ऊपर एक, है ना, आपको ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इसके ऊपर में ये विंडो है आपका पेस्ट बोर्ड एरिया, फिर आपको, आ, क-, स्टाइल या कलर जो पैलेट है वो उसके ऊपर है, तो हमें एक के ऊपर एक प्रतीत हो रहा है। मैक्सिमाइज करो फिर से नॉर्मल व्यू में आ जाएगा। फिर अगला चीज़ है यहाँ पर हाइड टूल, हाइड टूल्स को क्लिक करूँ तो ये आपका टूल बॉक्स है वो यहाँ से हाइड हो जाएगा। शो टूल्स करूँगा तो ये जो टूल बॉक्स है वो शो हो जाएगा। अगला है आ, हाइड कंट्रोल पैलेट, ये जो कंट्रोल पैलेट है वो यहाँ से हाइड हो जाएगा, उसे फिर से लाना है मुझे तो शो कंट्रोल पैलेट करूँ तो। अगला चीज़ है हाइड कलर्स, ये जो कलर्स हैं ये कलर पैलेट है उसको मैं हाइड कर देता हूँ, यहाँ से वो हाइड हो जाएगा। तो मैं फिर से शो कलर करूँ तो फिर से शो हो जाएगा। उसी तरीके से शो स्टाइल, तो ये आपका स्टाइल पैलेट है, कलर के ही बगल में स्टाइल पैलेट है, तो उसको मैं शो या हाइड कर सकता हूँ। हाइड स्टाइल किया, हाइड हो गया। शो कलर्स किया, शो कलर पैलेट यहाँ से शो हो गया। उसी तरीके से आपको एक लेयर पैलेट होता है, एक लेयर पैलेट होता है, उसी में ही मास्टर पैलेट है। तो आप यहाँ से आप क्या कर सकते हो, शो लेयर्स, आपको लेयर पैलेट शो हो गया। Show master pages, master pages palette यहाँ से शो हो गया। उसी तरीके से हाइपर लिंक पैलेट होता है, उसको भी आप यहाँ से शो और हाइड कर सकते हो। उसी तरीके से मास्टर पेजेस होता है। तो मास्टर पेजेस क्या होता है थोड़ा बता दूं आप लोगों को मैं। आ, शो मास्टर पेज, तो देखिए होता क्या है मास्टर पेज, जैसे कि आपको यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये सारे हमारे, ये आपको, अ, पेज टैब है और ये जो है ये मास्टर पेज का टैब है, ठीक है। तो ये जो है आपका मास्टर पेज का टैब है। तो देखो मास्टर पेज एक ऐसा पेज होता है जिस, जिसमें अगर मैं कुछ, अ, चीज़ लिख दूं या कुछ लोगो यहाँ प्रयोग कर दूं मास्टर पेज में, तो हमारे पब्लिकेशन के प्रत्येक पेज में वही वही चीज़ आपको दिखेगा।
फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं यहाँ पर मास्टर पेज को ओपन किया है मैंने, ठीक है, और यहाँ पर मैं कुछ चीज़ प्लेस कर देता हूँ। सपोज़ एक सर्कल ऐसे प्लेस कर देता हूँ, उसको मैं फिल कर देता हूँ ब्लू कलर से, ओके। और मैं मास्टर पेजेस में जाता हूँ और यहाँ पर करूँगा अप्लाई कर दूँगा। तो अप्लाई पूछ रहा कहाँ से कहाँ तक, एक से ग्यारह तक पेजेस हैं, तो एक से मैं ग्यारह तक उसको अप्लाई कर देता हूँ, अप्लाई कर देता हूँ। तो देखिए मैं अगर वन को भी देखो, वन में भी वही है, सिक्स में भी वही है, टेन में भी वही है। तो देखो ये होता है आपका मास्टर पेज, है ना, जो आर जैसा प्रतीत हो रहा है यहाँ पर आपको। तो मास्टर पेज में जो भी चेंजेस आप, जो भी कंटेंट रखोगे, कुछ लोगो रखोगे या कुछ आप पेज नंबरिंग वगैरह करोगे, तो वो हर पेज में वही वही चीज़, हर पब्लिकेशन के प्रत्येक पेज में वो दिखेगा। तो ये होता है मास्टर पेज। और हमने जाना कि ये हमारा जो मास्टर पेज है, है ना, मास्टर पेज है, वहीं से ही हम अगर मैं कुछ और एक और नया मास्टर पेज, तो न्यू मास्टर है ना, तो उसी मास्टर पैलेट में जाएंगे हम लोग, न्यू मास्टर पेज करूंगा। सपोज इस मास्टर पेज का नाम रख देता हूँ, suppose rectangle, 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 okay कर देता हूँ मैं, ओके कर देता हूँ मैं। और रेक्टेंगल अभी देखो, अभी मैं रेक्टेंगल को क्लिक करता हूँ और अभी इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, एक रेक्टेंगल डाल देता हूँ और उसको कलर से फिल कर देता हूँ। और क्या करूँ मैं, यहाँ से कर देता हूँ अप्लाई, ठीक है, अप्लाई कर देता हूँ। कहाँ से कहाँ तक, एक से ग्यारह पेजेस तक। तो वो एक से ग्यारह पेजेस तक आपको देख सकते हैं वो अप्लाई हो गया है। तो इस तरीके से हम नया मास्टर पेज बनाना भी सीखा हमने और मास्टर पेज के सारे सेटिंग्स को हमने अप्लाई करना भी देखा। सो, ये तो था हमारा WINDOW MENU और उसके सारे options. So thank you very much.